नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर और हमारे खास वीकली शो कंपनी नामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस शो में हम आपको कॉर्पोरेट्स और स्टार्टअप्स के बारे में सोमवार से शुक्रवार की बड़ी खबरें बताते हैं और साथ ही विवादों से जुड़ी खबरों की भी जानकारी देते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए। तो कॉर्पोरेट के साथ शुरू करते हैं इस हफ्ते की बड़ी खबरों का सिलसिला। पहली खबर, Tata Motors से जुड़ी ग्लोबल इंजीनियरिंग सर्विसेज देने वाली सब्सिडरी कंपनी टाटा टेक्नोलॉजीज का आईपीओ लाने की तैयारी चल रही है। इस बीच खबर आई है कि Tata Motors ने टाटा टेक्नोलॉजीज की 9.9 फीसदी हिस्सेदारी सोलह सौ तेरह दशमलव सात करोड़ रुपए में बेचने के लिए करार किया है। इसमें से 9 फीसदी हिस्सेदारी को टीपीजी के climate investment fund TPG Rise Climate को चौदह सौ सड़सठ करोड़ रुपए में बेचा जाएगा और बाकी बची शून्य दशमलव नौ फीसदी हिस्सेदारी रतन टाटा एंडोमेंट फाउंडेशन की ओर से एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए में खरीदी जाएगी। ये हिस्सा बिक्री की डील 27 अक्टूबर 2023 तक पूरा होने की उम्मीद है, जिसके हिसाब से टाटा टेक्नोलॉजीज का वैल्यूएशन 16,300 करोड़ रुपए आंका गया है। 16 अक्टूबर को Tata Motors का शेयर हल्की गिरावट के साथ बंद हुआ था। 20 अक्टूबर को खबर आई कि Tata Motors ने फ्रेट टाइगर नाम के डिजिटल प्लेटफॉर्म में छब्बीस दशमलव सात नौ फीसदी हिस्सेदारी 150 करोड़ रुपए में खरीद ली है। ये स्टार्टअप कंपनी कार्गो मूवमेंट के लिए लॉजिस्टिक्स सॉल्यूशंस मुहैया करवाती है, जिसको light speed ventures, Shriram transport finance और मूनस्टोन कैपिटल पार्टनर्स से समर्थन मिल चुका है। 20 अक्टूबर को Tata Motors का शेयर एक फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। दूसरी खबर, देश की सबसे बड़ी ऑटो कंपनी Maruti Suzuki के बोर्ड ने मंगलवार 17 अक्टूबर को अपनी parent company Suzuki motor corporation यानी एसएमसी को एक दशमलव दो तीन करोड़ प्रेफरेंशियल शेयर जारी करने को मंजूरी दे दी है। एसएमसी को ये शेयर दस हजार चार सौ इक्कीस रुपये प्रति शेयर के भाव पर जारी किए जाएंगे, जिनकी वैल्यू बारह हजार आठ सौ अठारह करोड़ रुपए बैठती है। दरअसल ये शेयर गुजरात में लग रही कंपनी की नई यूनिट सुजुकी मोटर गुजरात यानी एसएमजी के अधिग्रहण के लिए जारी किए जा रहे हैं। इस शेयर अलॉटमेंट के बाद पेरेंट कंपनी एसएमसी की कंपनी में हिस्सेदारी छप्पन दशमलव चार आठ फीसदी से बढ़कर अट्ठावन दशमलव एक नौ फीसदी हो जाएगी। सत्रह अक्टूबर को Maruti Suzuki का शेयर हल्की बढ़त के साथ बंद हुआ था। हालांकि इंटरडे में शेयर ने दस हजार सात सौ सतानवे रुपये पिचासी पैसे की ऊंचाई को भी छुआ था। तीसरी खबर, सत्रह अक्टूबर को खबर आई कि केंद्र सरकार अपनी तीन कंपनियों को बंद कर सकती है। एक रिपोर्ट के अनुसार तेईस अक्टूबर को वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल की अध्यक्षता में होने वाली उच्च स्तरीय बैठक में MMTC, STC और पीईसी को बंद करने पर फैसला हो सकता है। वाणिज्य मंत्रालय ने पिछले साल ही इन तीनों कंपनियों को व्यापार के लिए मध्यस्थ एजेंसी के तौर पर डी नोटिफाई किया था। सत्रह अक्टूबर को MMTC का शेयर साढ़े चार फीसदी और STC का शेयर साढ़े सात फीसदी की बढ़त लेकर बंद हुए थे, पर उसके बाद अगले दो दिन तक लगातार इन दोनों शेयरों में नीचे के सर्किट लगते हुए नजर आए। गुरुवार उन्नीस अक्टूबर को MMTC और STC के शेयर दस दस फीसदी के निचले सर्किट पर बंद हुए थे। चौथी खबर, इक्कीस अगस्त को शेयर बाजार में लिस्ट होने के बाद एनबीएफसी कारोबार से जुड़ी रिलायंस ग्रुप की कंपनी जियो फाइनेंशियल सर्विसेज यानी JFSL ने पहली बार अपने तिमाही नतीजे घोषित किए। सितंबर तिमाही में कंपनी का मुनाफा दो गुना होकर छह सौ अड़सठ करोड़ करोड़ रुपए रहा, जो कि जून तिमाही में 332 करोड़ रुपए था। इस दौरान कंपनी की कुल आय करीब 48 फीसदी बढ़कर 608 करोड़ रुपए रही। कुल आय में ब्याज से आए एक सौ छियासी करोड़ रुपए, डिविडेंड इनकम 217 करोड़ रुपए, फीस और कमीशन से आए इकतालीस दशमलव छह करोड़ रुपए और फेयर वैल्यू चेंजेस के चलते नेट गेन एक सौ तिरसठ दशमलव छह करोड़ रुपए था। पर मुनाफे में दो गुना की बढ़त के बावजूद 17 अक्टूबर को JFSL का शेयर डेढ़ फीसदी गिरकर दो सौ इक्कीस रुपये चालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ, क्योंकि मुनाफे में डिविडेंड इनकम का बड़ा योगदान था। पांचवी खबर, आदित्य बिरला ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी Grasim इंडस्ट्रीज के बोर्ड ने राइट्स इशू के जरिए 4000 करोड़ रुपए जुटाने को मंजूरी दी है। इस राइट्स इशू से जुड़े शर्तों और नियमों पर बोर्ड की ओर से जल्द फैसला लिया जाएगा। राइट्स इशू से जुटाई गई रकम का इस्तेमाल क्षमता विस्तार खर्च के अलावा कर्ज के भुगतान पर किया जाएगा। दरअसल कंपनी ने पिछले महीने ही बिरला ओपस नाम से पेंट कारोबार में उतरने का ऐलान किया था और इस क्षमता विस्तार योजना के खत्म होने के बाद कंपनी की खुद को देश की दूसरी सबसे बड़ी डेकोरेटिव पेंट्स कंपनी के रूप में स्थापित करने की योजना है। 17 अक्टूबर को Grasim का शेयर मामूली बढ़त के साथ बंद हुआ था। छठी खबर, डिफेंस और एरोस्पेस इलेक्ट्रॉनिक सोल्यूशन मुहैया कराने वाली कंपनी Data Patterns ने इसरो की कंपनी इन स्पेस के साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और लाइसेंसिंग का समझौता किया है। इस करार से कंपनी को मिनिएचर SAR रडार क्षमता मिलेगी। ये टेक्नोलॉजी इसरो के स्पेस एप्लीकेशन सेंटर यानी SAC में डेवलप की गई है, जो कि आगे लॉन्च होने वाले high resolution SAR satellite की के लिए जिम्मेदार है। आपको बता दें कि in space department of space के तहत एक single window independent nodal agency के तौर पर कामकाज करती है। 17 अक्टूबर को Data Patterns का शेयर इंट्राडे में करीब सात फीसदी के उछाल के साथ दो हज़ार एक सौ तीस रुपये के स्तर तक पहुंच गया था और क्लोजिंग करीब पाँच फीसदी की बढ़त के साथ दो हज़ार नवासी रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर देखने को मिली थी। सातवीं खबर, मंगलवार 17 अक्टूबर की शाम को सरकार ने OFS यानी ऑफर फॉर सेल के जरिए HUDCO में साढ़े तीन फीसदी हिस्सेदारी बेचने की घोषणा की। इस OFS का फ्लोर प्राइस उनासी रुपये प्रति शेयर तय किया गया था, जो कि मंगलवार की क्लोजिंग से करीब बारह फीसदी के डिस्काउंट पर था। यही कारण है कि 18 अक्टूबर को HUDCO का शेयर करीब ग्यारह फीसदी की गिरावट लेकर बंद हुआ था। 18 तारीख को नॉन रिटेल के लिए खुले इस OFS को 2.1 गुना बोलियां मिली थी। इसके बाद सरकार ने ग्रीन शू ऑप्शन के जरिए साढ़े तीन फीसदी अतिरिक्त हिस्सा बेचने का विकल्प चुनने का फैसला लिया। हालांकि 19 तारीख को खुला रिटेल निवेशकों का हिस्सा पूरा नहीं भर पाया था, जिस वजह से ये OFS कुल छियानवे दशमलव पाँच सात फीसदी ही भरा है। OFS के जरिए सरकार को करीब 1100 करोड़ रुपए की रकम मिली है। 19 अक्टूबर को भी HUDCO का शेयर करीब डेढ़ फीसदी की गिरावट लेकर ही बंद हुआ था। आठवीं खबर, टाटा ग्रुप की एयरलाइन कारोबार से जुड़ी कंपनी एयर इंडिया की तरफ से भविष्य में उड़ान सेवाओं में तेजी से विस्तार होने की संभावना जताई जा रही है। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक एयर इंडिया समूह को अगले साल दिसंबर तक हर दिन छः दिन में एक नए विमान की डिलीवरी की जाएगी, जिस वजह से Air India, Air India Express, Vistara और AIX कनेक्ट के बेड़े में विमानों की संख्या बढ़ेगी और उनकी उड़ानों में बढ़ोतरी हो सकती है। एयर इंडिया के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर कैम्बल विल्सन की ओर से बुधवार को एयर इंडिया एक्सप्रेस की नई ब्रांड आइडेंटिटी की अनवीलिंग के दौरान ये घोषणा की गई है। दरअसल एयर इंडिया ने इस साल एयरबस और बोइंग से 70 अरब डॉलर में 470 विमानों का ऑर्डर दिया था, जिसकी डिलीवरी नवंबर से शुरू हो जाएगी। आपको बता दें कि टाटा ग्रुप ने घाटे वाली सरकारी कंपनी एयर इंडिया को जनवरी 2022 में खरीदा था। नौवीं खबर, जापान की multinational investment holding firm SoftBank ने अपनी सहयोगी कंपनी एसवीएफ ग्रोथ सिंगापुर यानी सॉफ्टबैंक विजन फंड के जरिए online food delivery platform Zomato की एक दशमलव एक फीसदी हिस्सेदारी बेची है। एक्सचेंज पर मौजूद जानकारी के मुताबिक ब्लॉक डील के जरिए Zomato के 9 करोड़ 35 लाख शेयरों ने हाथ बदले हैं। ये ब्लॉक डील एक सौ ग्यारह रुपये बीस पैसे के दाम पर हुई है, जो कि गुरुवार 19 अक्टूबर की क्लोजिंग से करीब आधा फीसदी के डिस्काउंट पर थी, जिसकी वैल्यू 1040 करोड़ रुपए आंकी गई है। आपको बता दें कि 30 सितंबर तक एसवीएफ ग्रोथ सिंगापुर के पास दो दशमलव एक सात फीसदी हिस्सेदारी थी इस कंपनी की। 20 अक्टूबर को ब्लॉक डील के बावजूद Zomato का शेयर एक सौ चौदह रुपये पर खुला और क्लोजिंग भी करीब पौने दो फीसदी की बढ़त के साथ देखने को मिली। तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है ऑन द रडार के जरिए, और पहली खबर की ओर चलते हैं। Adani Group को लेकर इस हफ्ते कई सारी खबरें आई। पहली खबर यह है कि ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी अदानी एंटरप्राइजेस ने कहा कि कंपनी मामलों के मंत्रालय ने मुंबई के दो एयरपोर्ट से जुड़े मामले में खातों की जांच शुरू की है। कंपनी की तरफ से बताया गया है कि मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट और नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जुड़े खातों की जांच हो रही है। खातों की जांच के लिए कंपनी को 14 अक्टूबर को नोटिस मिला था। साथ ही अदानी समूह की कंपनी अदानी ग्रीन एनर्जी ने अगले पाँच से सात साल में तीन अरब डॉलर के निवेश का ऐलान किया है। कंपनी के एमडी विनीत जैन ने बताया कि इस निवेश के जरिए मैन्युफैक्चरिंग क्षमता को चार गीगावाट से बढ़ाकर दस गीगावाट किया जाएगा। सोलह अक्टूबर को अदानी पोर्ट्स, अदानी एंटरप्राइजेस और अदानी ग्रीन के शेयर एक से सवा एक फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुए थे। अठारह अक्टूबर को भी दो खबरें आई समूह को लेकर। पहली ये कि अदानी हिंडनबर्ग मामले में मार्केट रेगुलेटर सेबी ने अपनी जांच का दायरा बढ़ा दिया है। सेबी ने इस मामले पर दूसरे देशों के रेगुलेटर से जानकारी जुटाना शुरू कर दिया है। इस मामले पर दस्तावेज जुटाने के लिए सेबी ने दुनिया भर में खोजी पत्रकारों के संगठन ओसीसीआरपी से संपर्क किया है। ओसीसीआरपी ने Adani Group को लेकर जारी अपनी रिपोर्ट्स में कई दस्तावेजों का हवाला दिया था। हालांकि ओसीसीआरपी ने सेबी को किसी तरह के दस्तावेज देने से इनकार कर दिया है। इसके अलावा दूसरी खबर ये थी कि सीमेंट कंपनी Orient Cement के प्रमोटर सीके बिरला ने कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बेचने के लिए Adani Group से संपर्क किया है। रिपोर्ट के मुताबिक सीके बिरला ने Adani Group को संपर्क करने से पहले सीमेंट सेक्टर के दूसरी बड़ी कंपनियों के साथ भी बातचीत की थी, लेकिन बेहतर वैल्यूएशन नहीं मिलने के बाद अब उन्होंने Adani Group से संपर्क साधा है। Adani Group पिछले साल ही अंबुजा और एसीसी के अधिग्रहण के साथ सीमेंट कारोबार में उतरा है। इस खबर की वजह से 18 अक्टूबर को अदानी एंटरप्राइजेस का शेयर पौने एक फीसदी गिरकर पर Orient Cement का शेयर पौने आठ फीसदी की तेजी के साथ दो सौ तीन रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। 19 अक्टूबर को खबर आई कि अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस ने वरोरा कुरुनूल ट्रांसमिशन लाइन की शुरुआत की है। सात सौ पैंसठ केवी का ये प्रोजेक्ट महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच सात सत्रह सौ छप्पन सर्किट किलोमीटर तक फैला है। 19 अक्टूबर को अदानी एनर्जी का शेयर आधा फीसदी की कमजोरी के साथ पर दिन के निचले स्तर से रिकवरी के साथ बंद हुआ था। दूसरी खबर, देश की सबसे बड़ी गेमिंग कंपनी डेल्टा कॉर्प की मुश्किल खत्म होती नहीं दिख रही। अब directorate general of GST intelligence यानी डीजीजीआई कोलकाता ने कंपनी को छह हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए के अतिरिक्त कर चुकाने का नोटिस भेजा है। इस तरह अब कंपनी को कुल करीब तेईस हज़ार दो सौ छह करोड़ रुपए का टैक्स चुकाने के नोटिस मिल चुके हैं। इससे पहले डेटा कॉर्प और उसकी सब्सिडरी कंपनी को कुल सोलह हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ रुपए के टैक्स नोटिस मिले थे। इसके बारे में हमने आपको कंपनीनामा के तिरानवेवें एपिसोड में जानकारी दी थी। इस खबर के चलते सोमवार सोलह अक्टूबर को डेल्टा कॉर्प का शेयर आठ फीसदी से ज़्यादा गिरकर एक सौ अट्ठाईस रुपये पचपन पैसे पर बंद हुआ और दिन के दौरान तो शेयर ने एक सौ बाईस रुपये साठ पैसे का नया बावन वीक लो भी बनाया था। तीसरी खबर, देश की दूसरी सबसे मूल्यवान और सबसे बड़ी IT company Tata consultancy services यानी TCS ने नौकरी देने के बदले रिश्वत लेने के मामले में 16 कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है। इसके अलावा 6 वेंडर एंटिटीज, उनके मालिकों और सहयोगियों को कंपनी के साथ कोई भी कारोबार करने से रोक दिया गया है। कंपनी के तीन अन्य कर्मचारियों को रिसोर्स मैनेजमेंट फंक्शन से हटा भी दिया गया है। कुल मिलाकर 19 कर्मचारियों पर कार्रवाई की गई है। 16 अक्टूबर को TCS का शेयर डेढ़ फीसदी की कमजोरी के साथ तीन हज़ार पाँच सौ इक्कीस रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। चौथी खबर, लो कॉस्ट एयरलाइन Spicejet के शेयर में सोमवार को ग्यारह फीसदी की बड़ी गिरावट देखने को मिली। दरअसल इंडिगो के प्रमोटर राकेश गंगवाल ने इस खबर का खंडन कर दिया है कि वो Spicejet में हिस्सेदारी खरीद रहे हैं। बीते शुक्रवार को ऐसी चर्चा की वजह से ही Spicejet के शेयरों में बड़ा उछाल देखने को मिला था। दूसरी खबर यह है कि Spicejet और इंजन लीज फाइनेंस के बीच एक अंतरिम समझौता हो गया है। इस समझौते के मुताबिक Spicejet जनवरी तक इंजन लीज को कुछ रकम चुकाएगी। Spicejet कुछ इंजन भी कंपनी को लौटा देगी। इस समझौते की फरवरी 2024 में समीक्षा की जाएगी। सोमवार 16 अक्टूबर को कारोबार के दौरान Spicejet के शेयर अड़तीस रुपये बहत्तर पैसे के निचले स्तर तक लुढ़क गए थे, पर कारोबार के अंत में ये करीब साढ़े आठ फीसदी की गिरावट के साथ उनचालीस रुपये नवासी पैसे के स्तर पर बंद हुआ। पांचवी खबर, वाडिया ग्रुप की एफएमसीजी कारोबार से जुड़ी कंपनी Britannia को दिल्ली हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। दरअसल दिल्ली हाईकोर्ट ने गुड डे से मिलती जुलती ब्रांडिंग वाले गुड टाइम बिस्किट की बिक्री पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने गुड टाइम का उत्पादन करने वाले अमर बिस्किट से इसकी बिक्री तत्काल रोकने की मांग की है। Britannia ने इसके खिलाफ कोर्ट में अर्जी दी थी। 16 अक्टूबर को Britannia का शेयर हल्की बढ़त के साथ पर दिन के निचले स्तर से रिकवरी लेकर बंद हुआ था। छठी खबर, देश के दूसरे सबसे बड़े सरकारी बैंक Bank of Baroda ने अपने उस अधिकारी को निष्कासित कर दिया है जिस पर आरोप है कि उसने बैंक की मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए गलत तरीके अपनाकर ग्राहक बढ़ाए हैं। इस आरोप की वजह से रिजर्व बैंक ने Bank of Baroda पर मोबाइल ऐप से नए ग्राहक जोड़े जाने पर रोक लगा दी थी। इसके बारे में हमने आपको कंपनीनामा के पिछले एपिसोड में जानकारी दी थी। रिजर्व बैंक की कार्रवाई के बाद Bank of Baroda ने अपने कर्मचारियों के खिलाफ एक्शन लिया है। 19 अक्टूबर को Bank of Baroda का शेयर करीब पौने एक फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। सातवीं खबर, गुरुवार 19 अक्टूबर को दिल्ली सरकार ने नई इलेक्ट्रिक वाहन पॉलिसी का ऐलान किया। दिल्ली सरकार 2030 तक देश की राजधानी की टैक्सी सेवाओं में 100% इलेक्ट्रिक कारों के इस्तेमाल की तैयारी कर रही है। दिल्ली दुनिया के टॉप पाँच प्रदूषित शहरों में शामिल है, जिस वजह से दिल्ली सरकार ने ईवी ट्रांजिशन पॉलिसी पेश की है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल नई पॉलिसी को मंजूरी दे चुके हैं और अब इसे दिल्ली के उप राज्यपाल के पास मंजूरी के लिए भेजा गया है। सरकार की इस पॉलिसी में ई कॉमर्स कंपनियों की डिलीवरी में उपयोग आने वाले वाहन भी शामिल हैं। दिल्ली में टैक्सी सर्विस देने वाली कंपनियां ओला और उबर को अगले छह महीने में अपने बेड़े में पाँच फीसदी, तीन साल में पचास फीसदी ईवी शामिल करने होंगे और 2030 तक दिल्ली में चलने वाली सभी टैक्सियां इलेक्ट्रिक होंगी। ये नियम ओला या उबर जैसे कैब एग्रीगेटर्स पर ही नहीं बल्कि डिलीवरी सर्विस देने वाली कंपनियों और ई कॉमर्स कंपनियों पर भी लागू होगा। नई ईवी पॉलिसी आने की खबर से गुरुवार 19 अक्टूबर को IGL का शेयर पाँच फीसदी से ज़्यादा की गिरावट के साथ पाँच सौ छप्पन रुपये पैंतीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ, क्योंकि दिल्ली सरकार की ओर से इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने की पॉलिसी से सीएनजी की बिक्री प्रभावित होगी और 20 अक्टूबर को भी शेयर करीब बारह फीसदी की गिरावट लेकर बंद हुआ। आठवीं खबर, बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई ने मंगलवार को ICICI Bank और Kotak Mahindra Bank पर सख्त कार्रवाई की है। रिजर्व बैंक ने ICICI Bank पर 12 करोड़ 19 लाख रुपए और Kotak Mahindra Bank पर करीब 4 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ये मामला लोन और फ्रॉड क्लासिफिकेशन से जुड़े मानकों के पालन से जुड़ा है। 17 अक्टूबर को ICICI Bank और Kotak Mahindra Bank के शेयर करीब आधा से डेढ़ फीसदी की बढ़त लेकर बंद हुए थे। नौवीं खबर, देश की सबसे बड़ी कंपनी आरआईएल को लेकर इस हफ्ते दो खबरें आई। पहली ये कि रिलायंस के बोर्ड में नई नियुक्तियों को लेकर विवाद गहरा रहा है। International proxy advisory firm institutional shareholder services incorporate यानी आईएसएसआई ने शेयरधारकों को मुकेश अंबानी के सबसे छोटे बेटे अनंत अंबानी की बोर्ड में नियुक्ति के खिलाफ वोटिंग करने की सलाह दी है। ब्लूमबर्ग की ओर से जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि आईएसएसआई का कहना है कि अनंत के पास अनुभव नहीं है, ऐसे में उनकी नियुक्ति से कंपनी को कोई खास फायदा नहीं होगा। शेयर होल्डर्स की ओर से 26 अक्टूबर को वोटिंग बंद होगी। 17 अक्टूबर को आरआईएल का शेयर करीब आधा फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था।
19 अक्टूबर को जारी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आरआईएल इजराइल की कंपनी टावर सेमीकंडक्टर को खरीदने की तैयारी कर रही है। इससे इजराइल को चिप हासिल करने में मदद मिलेगी। रिपोर्ट के अनुसार इसके लिए पहले से बातचीत चल रही है और इजराइल हमास जंग की वजह से इसमें देरी हो रही है। 19 अक्टूबर को आरआईएल का शेयर करीब एक फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। दसवीं खबर, कंपनियों से टैक्स की उगाही को लेकर जीएसटी अथॉरिटीज अचानक सक्रिय हो गई हैं। इंश्योरेंस और ऑटो कंपनियों को तो पहले ही मोटे टैक्स की रिकवरी के लिए नोटिस भेजे गए हैं। इस कड़ी में अब एफएमसीजी कंपनियों को भी नोटिस भेजे जा रहे हैं। मंगलवार को दिग्गज एफएमसीजी कंपनी डागर Dabur को गुरुग्राम के director general of GST intelligence यानी डीजीजीआई की ओर से करीब 320 करोड़ रुपए का नोटिस भेजा गया है। इसके अलावा भारत में काम कर रही करीब 1000 मल्टीनेशनल कंपनियों को भी जीएसटी अथॉरिटीज ने टैक्स की उगाही के लिए नोटिस भेजा है। 17 अक्टूबर को Dabur का शेयर करीब पौने एक फीसदी की बढ़त लेकर बंद हुआ था। 19 अक्टूबर को खबर आई कि Dabur की तीन विदेशी इकाइयों पर अमेरिका और कनाडा में मुकदमा हुआ है। Dabur की तीनों इकाइयों के प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने वाले कुछ ग्राहकों ने आरोप लगाया है कि कंपनी के प्रोडक्ट्स में कई ऐसे केमिकल शामिल हैं जिनसे कैंसर होने का खतरा है और दूसरी स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें भी आ सकती हैं। तीनों कंपनियों के खिलाफ अमेरिका की स्टेट और फेडरल कोर्ट में मुकदमा दर्ज किया गया है। गुरुवार 19 अक्टूबर को Dabur का शेयर करीब सवा एक फीसदी गिरकर पाँच सौ सत्ताईस रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। ग्यारहवीं खबर, मंगलवार 17 अक्टूबर को टेक्सटाइल और पेपर कारोबार से जुड़ी कंपनी Trident पर आईटी विभाग की ओर से बड़ी कार्रवाई की गई है। दरअसल मंगलवार को ऐसी खबरें थी कि आईटी विभाग की ओर से कंपनी के कई ठिकानों पर छापेमारी जारी है। ये छापेमारी कंपनी के पंजाब और एनसीआर के ठिकानों पर हुई है। माना जा रहा है कि फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज यानी वित्तीय अनियमितताएं की जांच के चलते ये छापेमारी हुई है। 17 अक्टूबर को मजबूत बाजार में भी Trident का शेयर ढाई फीसदी की गिरावट के, के साथ छत्तीस रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। बारहवीं खबर, Finolex Cables के उत्तराधिकार या बंटवारे के लिए चल रही लड़ाई से जुड़े मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद एनक्लैट की तरफ से अपना फैसला सुनाए जाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सख्ती दिखाई है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एनक्लैट के दो जजों को कारण बताओ नोटिस भेजा है और इस नोटिस में यह पूछा गया है कि उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के कंटेम्प्ट को लेकर कार्रवाई क्यों नहीं की जाए। एनक्लैट के दो जजों को 30 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में पेश होने के लिए कहा गया है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने Finolex Cables के बंटवारे के मामले में यथास्थिति यानी स्टेटस को का फैसला सुनाया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बावजूद एनक्लैट ने 13 अक्टूबर को अलग से अपना फैसला सुना दिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को खारिज कर दिया है और इस मामले में दोबारा फ्रेश सुनवाई का ऑर्डर जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने एनक्लैट के दो जजों की ओर से जमा की गई जानकारी को गलत पाया है। 18 अक्टूबर को Finolex Cables का शेयर करीब ढाई फीसदी की कमजोरी के साथ नौ सौ सत्ताईस रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। हालांकि दिन के दौरान शेयर नौ सौ सात रुपये बीस पैसे तक भी लुढ़क गया था। तेरहवीं खबर, शिपिंग कारोबार से जुड़ी कंपनी Shreyas Shipping को एक बार फिर निराशा हाथ लगी है, क्योंकि कंपनी का डीलिस्टिंग ऑफर एक बार फिर फेल हो गया है। दरअसल Shreyas Shipping की प्रमोटर एंटिटी ट्रांसवर्ल्ड होल्डिंग्स ने डीलिस्टिंग प्रस्ताव के तहत रिवाइज्ड ऑफर या काउंटर ऑफर दिया था, पर यह काउंटर ऑफर भी फेल हो गया है, क्योंकि काउंटर ऑफर के बाद भी प्रमोटर्स की हिस्सेदारी सतासी दशमलव आठ छह फीसदी ही हो पाई है, जबकि बाकी रेगुलेटर सेबी के नियमों के मुताबिक डीलिस्टिंग ऑफर सफल होने के लिए नब्बे फीसदी या उसके ऊपर हिस्सेदारी होना अनिवार्य है। आपको बता दें कि डीलिस्टिंग ऑफर के तहत हुई रिवर्स बुक बिल्डिंग में आठ सौ नब्बे रुपये का डिस्कवर्ड प्राइस निकल के सामने आया था, जिसके बाद प्रमोटर्स ने काउंटर ऑफर लॉन्च किया था। ये काउंटर ऑफर ग्यारह से सत्रह अक्टूबर तक खुला था, जिसमें छत्तीस लाख चार हजार शेयर टेंडर किए गए, जबकि प्रमोटर्स का चौंसठ लाख नब्बे हजार शेयर खरीदने का ऑफर था। अठारह अक्टूबर को Shreyas Shipping का शेयर करीब दस फीसदी की गिरावट के साथ दिन के निचले स्तर के करीब तीन सौ पाँच रुपये चालीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। चलिए, तो ये थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए अब बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की स्टार्टअप अपडेट में और पहली खबर का रुख करते हैं। मुश्किल में चल रहे एडुटेक स्टार्टअप Byju's ने इस हफ्ते की शुरुआत में कहा कि उसकी parent company Think and Learn Private Limited इस हफ्ते वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस यानी मार्च दो हज़ार बाईस तक के वित्त वर्ष के नतीजे पेश करेगी। कई समस्याओं से जूझ रही कंपनी अपने नतीजे नहीं पेश कर पा रही थी और इसको लेकर इसकी आलोचना भी हो रही थी। इसके अलावा खबर ये भी थी कि Byju's की subsidiary company Aakash educational services के प्रमोटर आकाश चौधरी फिर से कंपनी के सीईओ पद पर वापस आ सकते हैं। इस कंपनी को अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में Byju's ने खरीदा था। एक रिपोर्ट के अनुसार दोनों पक्षों में इस बारे में समझौते को अंतिम रूप दिया जा रहा है। बीस अक्टूबर की सुबह खबर आई कि नकदी से संकट से जूझ रही Byju's ने बेन कैपिटल और केकेआर समेत कई पीई फंड्स और निवेशकों के साथ आकाश की कंट्रोलिंग हिस्सेदारी यानी पचास फीसदी से ज़्यादा हिस्सेदारी बेचने के लिए बातचीत की है और पीई फर्म कार्लाइल समेत ज़्यादातर निवेशक आकाश इंस्टीट्यूट के मैनेजमेंट में बदलाव की मांग कर रहे हैं। दूसरी खबर, सोमवार सोलह अक्टूबर को हॉस्पिटैलिटी टेक्नोलॉजी फर्म ओयो ने पीक ट्रैवल सीजन में लोगों की डिमांड को पूरा करने के लिए अगले तीन महीने में अपने प्लेटफॉर्म पर साढ़े सात सौ नए होटल जोड़ने की योजना बनाई है। इनमें से ज़्यादातर होटल पैंतीस से ज़्यादा लेजर मार्केट में होंगे। ओयो के मुताबिक नए होटल जोड़ने के लिए अहम फोकस मार्केट्स में गोवा, जयपुर, मसूरी, ऋषिकेश, कटरा, पुरी, शिमला, नैनीताल, उदयपुर और माउंट आबू जैसे शहर शामिल हैं। तीसरी खबर, ई कॉमर्स स्टार्टअप Meesho के पहले चीफ एक्सपीरियंस ऑफिसर यानी सी एक्सओ उत्कर्ष कुमार ने करीब पाँच साल की नौकरी के बाद इस्तीफा दे दिया है। कंपनी का कहना है कि कुमार खुद का उद्यम शुरू करने जा रहे हैं।
और इसी वजह से रिजाइन किया गया है। आपको बता दें कि उत्कर्ष कुमार की रिपोर्टिंग Meesho के को फाउंडर विदित आत्रे को थी और अपने कार्यकाल के दौरान कंपनी की आय और कैटेगरी विस्तार में उनकी काफ़ी अहम भूमिका रही है। चौथी खबर, health and wellness startup Mojocare के बोर्ड ने कंपनी के कारोबार को बंद करने का फैसला लिया है। साथ ही बोर्ड ने निवेशकों को उनका पैसा लौटाने का भी निर्णय लिया है। दरअसल कंपनी के फाउंडर्स की ओर से इंटरनल प्रेजेंटेशंस में रेवेन्यू और सेल्स के आंकड़ों को इन्फ्लेट किया गया है, यानी बढ़ा चढ़ाकर दिखाया गया है। इस खुलासे के बाद बोर्ड ने कंपनी के ऑपरेशंस को बंद करने का फैसला लिया है। पांचवी खबर, डिजिटल पेमेंट से जुड़ी सेवाएं मुहैया कराने वाली फिनटेक कंपनी PhonePe को वित्त वर्ष 2023 में 2,914 करोड़ रुपए की आय हुई है। ये वित्त वर्ष 2022 की 1,646 करोड़ रुपए की आय के मुकाबले करीब 77% ज्यादा है। आय में बड़ा योगदान रखने वाले मनी ट्रांसफर, मोबाइल रिचार्ज और बिल पेमेंट जैसे कारोबार बढ़ने से कंपनी की आय में वृद्धि हुई है। PhonePe का दावा है कि मार्च 2023 तक कंपनी के पास यूपीआई टोटल पेमेंट्स वैल्यू यानी टीपीवी मार्केट में पचास दशमलव पाँच चार फीसदी का मार्केट शेयर था। छठी खबर, फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म Swiggy को लेकर इस हफ्ते दो खबरें आई। पहली खबर यह थी कि Swiggy ने अपने प्लेटफॉर्म फीस को दो रुपए से बढ़ाकर तीन रुपए कर दिया है। प्लेटफॉर्म फीस में की गई बढ़ोतरी चार अक्टूबर से लागू हो चुकी है। शुरुआत में फीस को हैदराबाद और बेंगलुरु में बढ़ाया गया था, जिसके बाद पूरे देश में फीस में बढ़ोतरी की गई है। मौजूदा समय में Swiggy पाँच रुपए की प्लेटफॉर्म फीस लगाने के बाद दो रुपए की छूट देती है। कंपनी ने अप्रैल में प्लेटफॉर्म फीस को वसूलना शुरू किया था। सोलह अक्टूबर को Swiggy की प्रतिद्वंदी कंपनी Zomato का शेयर करीब आधा फीसदी चढ़कर बंद हुआ था। दूसरी खबर यह है कि अटलांटा की इन्वेस्टमेंट फर्म इन्वेस्को ने Swiggy के वैल्यूएशन में बयालीस फीसदी से ज़्यादा की बढ़ोतरी की है। इन्वेस्को की ओर से किए गए वित्तीय खुलासे के मुताबिक जुलाई के अंत तक Swiggy का वैल्यूएशन सात दशमलव आठ पाँच अरब डॉलर था, जो कि अप्रैल 2023 के अंत तक साढ़े पाँच अरब डॉलर था। गौरतलब है कि पिछले एक साल में इन्वेस्को की ओर से Swiggy के वैल्यूएशन में दो बार कटौती की गई है। पर ध्यान देने वाली बात यह है कि Swiggy के वैल्यूएशन जनवरी 2022 के दस दशमलव सात अरब डॉलर के पीक वैल्यूएशन से अब भी करीब सत्ताईस फीसदी नीचे हैं। तो ये था कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ा बीते हफ्ते का पूरा अपडेट। उम्मीद है आपको कंपनी नामा का इस हफ्ते का शो अच्छा लगा होगा और इससे आपको कॉर्पोरेट्स के साथ साथ स्टार्टअप जगत की भी तमाम बड़ी खबरें पता चल गई होंगी। आपको हमारा इस हफ्ते का शो कैसा लगा, अपना फीडबैक हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो अगले शनिवार की शाम को इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार, शुभ रात्रि।